वेल्कम बैक नाजरीन नाजरीन ब्रेक पर दॉक्टर साब को पुछाओं पर कुछ आलोगा कंटिनू के इंडास से पर तांके बुधाई दी हला तहां जिए अगर कि सवाल हो ज़न दॉक्टर साब का अगाल पुछी नहीं हो ज़ित जरूर सांखे कौल करें पुछी से गोता जी दॉक्टर साब से पुछा चाओंगी कि हमारे मुल्क में हेर ट्रांस्पांटेशन और कास्मेटिक सरजरी का क्या मयार है बहुत आला बहुत ज्यादा अच्छा और आप उसको किसी भी इंटरनेशनल लेविल पे जो है वो कंपेर कर सकते हैं मैच कर सकते हैं आप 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 ज्यादा के से बहुत ज्यादा काम हहा है और कमपरेटिवली दुनिया के मिकाहबले में काफी सता क काम हो तो और आप आप तर इस जी पर भी मैयार के हवाले के सासाथ यह बही है कि हम जो भी बड़े इ Double साधियर्ट साथजर्य हैं। उनके पास एक बहुत बड़ी कदा जो हे वो फॉरेंग्लाइंटस टी है। reun tell हमारे हां एशें कास्मेटिक सदिक में इसका नाम ही है एशें इंटरेशनल कास्मेटिक सर्जीर्य साथे शेंट्र नाम ही है फासें GC बंगलादेश बहुत सारी चीजों में सुना है कि हमसे आगे है शायद जो कौटन इंडिस्ट्री है जो कपड़े की सनत है या जो पंखा साजी वगर की सनत है बंगलादेश जो है तो वह हमसे आगे निकल गया है लेकिन अलहमदलल्ला आप प्राओड तुसे कि महां पर हैर ट बिल्कुल जो अच्छे अधारे हैं जो अच्छे सता पर काम कर रहे हैं जिन्होंने मैयार को मैंटेन किया हुआ है उसको आप किसी भी जो है इंटरनेशनल स्टेंडर से कंपेर कर सकते हैं उनके काम को उनके मैयार को इसके सासत मैं अपने अधारे के हवाले से मी थोड़ा स के हवाले से जो एवार्ट था जो के स्पीकर सिंध जनाब निसार खोड़ो ने तो उसको चेर किया था उसके सदारत की ती तो एवार्ट जो है वो एशियन कॉस्मेडिक सरजरी सेंटर को मिला तो इस फिल्ड में ये पहला वार्ड था क्वालिटी कंट्रोल एवार्ड जो है इस फिल्ड दूसरा दूसरी मरकबा पाकिस्तान में ये प्रोग्राम जो है वो सेलिब्रेट किया गया जब कि दुनिया में कॉलिटी कंट्रोल डे 42 से मनाया जा रहा है तो हमने कॉलिटी कंट्रोल डे जो है 40 साल के बार मनाया पहली बार मनाया तो लेकिन चलिए खयाल तो क्वालिटी कंट्रोल का ख्याल आवा और इसके स्टेंडर्ड को जाचा गया नापा गया मुक्तलिफ शोगों में तो जो हेर ट्रैंस्प्लांट और कॉस्मेडिक सर्जिरी की जो फील्ड है इसमें जो उन्होंने सेलेक्ट किया और नमिनेट किया और जो एवार्ड दिया वो पाकिस्तान में पहला क्वालिटी कंट्रोल एवार्ड जो इस करहा की फील्ड में दिया गया वह भी हमारे हिस्से में आया अलहमदलेला इसके साथ ब्रांड अभ दी एयर ओवार्ड जा पांची मर्तबा चौथी मर्कबा मुनत्विभ हुआ हर मर्कबा प्राइम मिनिस्टर यह एवार्ड देते हैं। पाक्स्तान का सबसे बड़ाता है। किसी भी शुबे में उतिक्स भालाइसा क्लाइशन। जाए पूच्मी पानचमीं मत अंच में इस काटगरी और आटी हूं। और पहली ही मरतबा ये अजास ही एशियन कॉस्मोटिक सर्जिरी सेंटर के हिस्से में आवा कि अजास को ब्रांड ओफ दी एर रवर्ड प्राइम मिनस्टर यूसुफ रजा गिलानी साब में तो अलाम बिल्ला बींगा चीफ एक्जेकेटिफ तो मुझे दिया तो मैं पहले प आप अलाम के बहुत बाइब बँदे खा इन रवाद की तरही को खार यह प्लीक साहिए और पापने वेलिए को बभी एक आपम एक कंदे का में लिए अगयर किरिट कभी वेपने साफ ने लिए यह एलका है और अगर रेसीब करता हं तो वो लिएके और वेदुच ऐसके और अपने साथ जो कुलीक्स मेरे काम कर रहे तो मैं उनको लेता हूं कि मैं यह मिला मुझे है बीगा है अब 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 आप सब लोगों का है यह अब अब यह ज़िए कोई भी शक्स जो है कोई भी कप्तान मैच इस वक्त तक नहीं जी सकता जब तक उसकी पूरी टीम जो है जी व आपके पास औरतें आती हैं क्योंकि यह या मर्द हज़रात भी उतने ही परसेंटेज में आते हैं या औरतों का जादा होता है किसका रुजहां जादा है चीज़ कर अच्छा वो आपने थोड़ा सा लफ लाप्लास्टी अलग चीज़ है लिपक्तिमी अलग चीज़ है वजन को कम करने का एक तरिका है एक पहला जो कंसेप्ट है वो सुसाइटी में वो यह है कि अगर हम मोटे हो गए हमारा वजन बहुत ज्यादा हो गया है तो हम लापो सक्षिन कराएंगे और उसके बाद हम बिल्कुल जो है तो वो किसी भी मॉडिल अदाकार या अदाकार की चाहतर है वो पत्ले दूले हो जाएंगे तो यह जो कंसेपज है यह गलत है तो पहले आपका कंसेप्ज्ब कलिए होना लात i कुछ चर्वी उती है तीन तरह की चर्मी को हमारी जायए चिर्वी होती है कि ढ़री में जिकर हादी क्छा की डीर्टि के इट तीन जगाने चिर्वी होती है गर्डे के हमारी में आंथ ओंध ओंध और पेट शियमा हुआ भी यह कने हुटе है जो हमारे खुन में गर्दिश कर रही होती है, जिसको आम जबान में कॉलेस्टरॉल या ट्राइगलेस्राइट्स कहते हैं, जो खुन के अंदर चर्बी का लेवल होता है, वो एक अलग चीज है, तो लैपर सक्षान जो रिलेटेड है या जो बिल्कुल सेलेक्टिट काम है, व मोटी सी जो तह जमा जाती है मोटे लोगों के, उस चर्बी की तह को तहनील करके उसको घुल के या उसको पिगला के बाहर खेंशने का जो नाम है, ये लापो सक्षन है, ये अमल जो लापो सक्षन कराता है, ठीक है, ठीक है, ये कुछ मशीने होती हैं, बहुती की हाई टेकनालोजी पर मुश्तमिल जो है तो वो एकिप्मेंट होते हैं, उन के जरीए ये पर्फॉर्म किया जाता है, ठीक है, इसके कोई बहुत जादा सर्जिकल जो प्रोसीजर्स हैं वो नहीं होते, पंच्छु ओंस के जाते हैं, चोटे छोटे से कुछ होल के जाते है अच्छा इन वोल्स का जो डायमेटर होता है वो 3-5 मिली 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 अजिसमें के तो छुपजाएन, नजर नाए तो निए पर आपके नजर नाए हुआ तो इसे जजह पर निशान बनाए जाते हैं कि आम क्रें पर नजर ना हाएँ तो उन सुडाखों के जरीए एक ट्उूब होती है डबबल ट्उूब होती है एक जैसे यह ठीजिए के अंदर लगा है तो यह जो अंदर वाली जो ट्फीप होती है इसके पीछे एक मशीन लगी होती है जिसमें से खास कुस्यूरीर जो बहात प्रेशर से निकल रहा है अचा चitchenहा खासा प्रेशियर होता है। जैसे हैं गाड़ी माती हैं कारी भी खार परकी उपने साथ... यहां प्रेशियर से प्लीूड निकलता है। तो फ्लूट जो है इस फैट्स को अपने साथ जो है तो वो मैश कर लेता है पानी के बारे में तो मशूर है ना कि अगर वो कत्रा किसी पथर पर बी गिरता रहे तो इस पथर में भी सुराफ कर जाए तो जब कि आप देखते हैं कि चर्बी जो तो वो इतनी हाड मी होती है बिलेट काम करता है एक तरह प्रेगर के लिए को ब्रेक करने के लिए बिलेट का काम करता है उस चरबी की तै को अपने साथ हल गर लेता है तै महलूल बना देता है साथ ही इस यह बाहर वली ट्यूब होती है इसके अंदर चोटे-चोटे से सुराख होते हैं इतने बड़े-बड़े चोटे-चोटे से इस ट्यूब में मुख्तलिफ जोगों पे सुराख होते हैं और इसका connection जो हता है वो एक suction vacuum suction के साथ हो रहा होता है तो यहां से फिलूट निकल रहा है यह फिलूट जो है वो चर्वी के लेयर को मेश कर रहा है और उसके साथ-बड़े इन सुराखों के जरीए वो एक suction vacuum के जरीए वो फिलूट और वो चर्वी की जो पिगली लेयर्स है वो suction machine के जरीए उस suction pump में आके अंदर आके जमा वरी होती है तो यह जो प्रॉसीज़ है बड़ा सिंपल सा प्रॉसीज़ है लेकिन दो घंटे में, तेड़ी घंटे में मुकमल होता है और बहुत ही अच्छा प्रॉसीज़ है तो यह प्रॉसीज़ जो लापो सिक्ष्षन के लाता है और यह जो टेक्निक है जो मैं आपको बताई है जिसमें fluid निकलता है और वो चर्वी को मैश करता है और फिर यह vacuum machine है वो तो वो सक करती है यह water assistant लापो सिक्ष्षन के लाता है ये बाड़ी जैट लागो सेक्शन के लागों तो डाट सब ये जैसे मैं पूछ रही थी कितने परसेंटेज है जो औरतों का जो कराता है और मर्दों का और जैसे आपने तो अभी पेट का से करे किया मगर बेसिकली ये डिफरेंट एरिया से फैट निकाला जाता है आपको इसको ये बाजू के लिए भी करा सकते हैं यहां पर जो फैट दिनके जमा हो जाता है हिससे मोटे जाते हैं ये करा सकते हैं यहां पर एक ऐसे गोल सा बनता है बास जो लोग थोड़ों से जिनका वजन बढ़ जाता है जिसको हम लोग बनाना एंगिल्स काते हैं ठीक है वो लोग करा सकते हैं, जिनकी टमी थोड़ी सी बढ़ जाती है, मोटी हो जाती है, और ये इनके लोग हेंडिल्स खतम हो जाते हैं, यहां पर ये हम से बाहर निकल आता है, गुल, अब्डॉमिन, तो ये करा सकते हैं, बाज लोगों के आपने देखा हो गए कि ये वाली चीज उनके इनके हैं टांगे आपस में टकराकिम के इनकी इसक्रीं के हburgis कराम के, इनकी काज़ार अन्टेशन्स तिर आपका ये उकल्त आती हैं, तो बेंको बड़े में रेखा है पुर्शन्स कर सकते हैं, थैस को कर सकते हैं के ये सटेप बाइ स्टेप करिशन्स जो ऺत ness ही आपका सेर्टन एक वेट लिमिट होनी चाहिए कि आपका इतना उबीस बजन हो जाएगा या इतने कीलो आपके जादा हो जाएगा आपके हाइट के प्रोपोर्शन में जो एक वेट होता है तो ही हम करेंगे या किसी भी चीज के लिए क्यों होता है खातुनों को फिर थोड़ अब बाजू मोटे हुईते हैं जी इसका तो करवा दें बहुत मोटे है आप बाकादर स्टेडि कर के आएगा आज आप बहुत ही जो है तो संटिफिक कुस्टन करीं आप मालूमाथी कुस्टन करीं जी तो यह जो हाइट के हिसाब से जो वजन होता है इसको हम बोड़ी मास करते हैं जी बी-एम-ाई लगे हैं बी-एम-ाई का एक फार्मुला है उस ऽो हम अपना बोड़ी मास यंडेक्स जो है कि अब वो मुटापी की तरफ माइल हो गए है ठीक है तो बी एम आई निकालने कर जो फार्मुला है अगर कोई नोट करना चाहे तो वो नोट भी कर ले और अगर अगले प्रोग्राम में मेरे साथ डिसकस करना चाहे टालेफून पर या अगर नमबर इन्होंने चलाया है मेरा 0333-214-2927 तो परसनल नमबर है 0333-214-2927 तो उस नमबर पर फोन करके प्रोग्राम के बाद ये डिसकस कर लें कि मेरा मेरी हाइट इतनी है मेरा वजन इतना है मुझे मेरा बी एम आई बता दें तो मुझे पता चल जाए कि मैं कितना मोटा हूं सही ठीक है तो हाइट इन मी इसक्वार डिवाइड बाई वेट इन कीजी आप निकालेंगे तो आपका BMI आ जाएगा है ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है अकसर फोन्स में भी एप्लिकेशन भी होती है लैप टॉप्स पे कंप्यूटर्स में ये चीजे होती भी है कि आपना हाइट सेंटीमीटर में डालें पापी सिंदार ने से इन न्यूज ब्रेक हम पोया है गाल बुल कंचिनु किंदा से स्टे चुने